हाय फ्रेंड्स, मैं दीपाश्री स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल deepashree Kumari में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू और सेम की सब्जी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू और सेम की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ 250 ग्राम सेम लिए हैं और 250 ग्राम हमने आलू लिए हैं। और सेम को हम कैसे बनाते हैं ये हम आपको दिखा देते हैं। तो इस तरह से सेम को हम छील लेंगे। इसे हाथों से ही बना लिया जाता है और जितने इसके रेशे होते हैं इनसे हम निकाल लेंगे और दोनों पार्ट को हम अलग कर लेते हैं। तो इस तरह से हम इसे चेक कर लेते हैं कि सेम हमारी साफ़ सुथरी हो। कभी-कभी सेम के अंदर कीड़ा भी होती है तो इसे हम इसी तरह से चेक कर लेंगे। इसी तरह हम सभी सेम को हम बना कर रख लिए हैं। और जो स्मॉल वाली सेम होती है उसमें रेशे कम होती हैं। और यहाँ पे हमने आलू को छील करके रख लिया है। ये नए वाले आलू है तो इसे हमने चम्मच से ही साफ कर करके इसे हमने धो कर रख लिया है। और अब हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें हमने लगभग दो चम्मच तेल गर्म होने के लिए रखा है। और पहले हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। आलू को हम लगभग दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। आलू जब दो मिनट फ्राई हो जाएगी तो इसमें हम सेम डाल देते हैं और दोनों को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हल्का सा ये ब्राउन होने लगी है, तो इसे हम थोड़ी देर और फ्राई कर लेते हैं। और जब तक हमारी सेम और आलू फ्राई हो रही है हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़े साइज के प्याज को हमने इस तरह से काट कर रख लिया है और थोड़े से हमने अदरक लिए हैं और यहाँ पे हमने काली मिर्च ली है और आठ दस हमने लहसुन की कलियाँ ली है। इन सभी को हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ग्राइंड करके पेस्ट तैयार कर लिया है और अभी हमारी सब्जी भी भून चुकी है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और वापस हम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे फ़ोरन में। जीरा जब चटक जाएगी तो इसमें हम एक चम्मच मिर्चा पाउडर डाल देंगे और गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रखेंगे और साथ ही हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। और साथ में ही हम ग्राइंड किए हुए मसाले डाल देंगे और इसे हम लगभग दो मिनट तक भुनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मसाले हमारी लगभग भुन चुकी है। तो अब इसमें हम धनिया पाउडर डाल देते हैं आधी चम्मच और आधी चम्मच हमने जीरा पाउडर डाला है और नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। इन सभी को हम थोड़ी देर और भून लेते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मसाले हमारी अच्छी तरह से भुन चुकी हैं और मसाले से तेल भी छोड़ने लगी है। तो अब इसमें हम कटे हुए टमाटर डाल देते हैं। टमाटर डालने से सेम की सब्ज़ी का स्वाद ही बदल जाता है, ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो टमाटर को भी हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स करके इसे भी हम पका लेंगे। और जब टमाटर भी हमारी भुन जाएगी तो इसमें हम भुने हुए सभी सब्जियों को डाल देते हैं। और सब्जियों को हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं और इसे हम ढक कर लगभग दो मिनट तक पकने देंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी यह रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी हमारी अच्छी तरह से भुन चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी भी हमारी पक चुकी है। तो अब इसमें हम धनिया पत्ता डाल देते हैं और इसे भी हम मिला लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। आप चाहे तो सब्जी को इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं, पर यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी लिया है। पानी डालने के बाद इसे हम दो मिनट तक पकने देंगे।
तो यहाँ पे दो मिनट हो चुकी है तो इसमें हम गरम मसाले डाल देते हैं। और इसे हम ढक कर एक मिनट के लिए और पकने देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब्जी का कलर कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है और सब्जी भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब मैं आप लोगों को इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब्जी हमारी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है और इसे आप पूरी पराठा या रोटी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, thank you.